जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को फॉलो किया है, कल किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स जिनको हमें वॉच आउट करके रखना है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग 4000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़, अगर आप यहाँ पे बात करते हैं निफ्टी की, तो निफ्टी में हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स थे जो हमने लाइव स्ट्रीम में भी डिस्कस किए थे। निफ्टी की अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास जो हमने डिस्कस किया था आज के लिए कि अगर निफ्टी 17,200 और 225 के ऊपर निकलेगा तो हम लोगों को एक अपमूव देखने को मिल सकता है जो एटलीस्ट 17,250 260 की रेंज तक हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट वो अपमूव जो है हमें आता हुआ नहीं दिखाई दिया ऑन the upside में। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें, मार्केट ने रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लेने के बाद मार्केट नीचे आया और सपोर्ट को टेस्ट किया 17,120 और एक 17,100 के लेवल को। अब ये लेवल मैं क्यों बता रहा हूँ, आप टेलीग्राम ग्रुप जाइए, अगर जिन लोगों ने भी ज्वाइन नहीं किया लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे अगर आप देखें, आज सुबह ही मार्केट ओपनिंग के बाद मैंने आप लोग को एक अपडेट दिया था। मार्केट ओपनिंग से पहले अगर आप देखें मैंने अपडेट दिया था for Nifty 17,200 and 225 important resistance area, if we sustain above this Nifty can easily test 17,260 और 290 levels. On the down side 17,120 and 17,100 level are important support zones. And आपने देखा आज का जो लो लगा वो 17,120 एग्जैक्टली उस लेवल के आसपास लगा है। स्ट्रीम पे अपनी क्या बात हुई थी कि निफ्टी एक रेंज में है, 100 पॉइंट की रेंज में है, आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा तो अपन लोग ट्रेड लेंगे यहाँ पे और एक अच्छा ट्रेड बनेगा। एंड में सेकंड हाफ में मार्केट ने 17,120 और 17,100 का लेवल तोड़ा और वहाँ पे अपने को एक छोटा सा स्कैल्प मिला जो 17,025 का लेवल अपना था, वहाँ तक मार्केट एक बार के लिए गया है। अब बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी पूरे दिन साइडवेज रहा, पूरे दिन चौपी रहा, एंड में मार्केट में एक सेल ऑफ आया तो मार्केट ने सपोर्ट कहाँ पे लिया, जो कल हम एक ट्रेंड लाइन डिस्कस कर रहे थे ना कि मार्केट ने यहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया है, तो उसी ट्रेंड लाइन के एंड पे आके मार्केट ने एक बार के लिए थोड़ा सा हॉल्ट किया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट जंक्शन पे मार्केट जो है इस वक्त खड़ा हुआ है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के पास क्लोजिंग बहुत ही खराब आई है। वर्ल्ड मार्केट से क्या क्यूज मिल रहे हैं, वर्ल्ड मार्केट अगर मैं देखता हूँ डाउ जोन्स 200 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक 150 पॉइंट ऊपर है, हमारा एसजीएक्स निफ्टी हल्का फुल्का एक गैप अप दिखा रहा है अभी के लिए, बट कोई भी इशू हो सकता है, तो इसलिए अभी हम इन फ्यूचर्स को नहीं मान सकते। भाई डाउ जोन्स का कल 500 पॉइंट नीचे डाउ जोन्स भी गिरा था, तो अगर 200 पॉइंट बाउंस आता है तो उसको एक ज़्यादा पॉजिटिव नहीं मान सकते हम लोग। देखना होगा डाउ जोन्स किस तरीके से रिएक्ट करता है, क्योंकि 34,000 का एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो है वो डाउ जोन्स ने तोड़ा है। तो 34,000 के नीचे डाउ जोन्स अब कितना नीचे जा सकता है वो हमें देखना होगा, या फिर आज अगर 34,000 के लेवल्स को डाउ रिगेन करता है that would be the most important thing, क्योंकि 34,000 एक मैसिव सपोर्ट था जो इसने ब्रेकडाउन दिया है ऑन द क्लोजिंग बेसिस। तो अब देखते हैं आज किस तरीके से ट्रेड होता है 34,000 के लेवल के आसपास ऑन द डाउ। तो हम क्या कर सकते हैं कल के लिए, अपना क्या प्लान होगा। देखिए ऑप्शन चेन डेटा आज मैं डिस्कस इसलिए नहीं करने वाला हूं क्योंकि ऑप्शन चेन डेटा बहुत ज़्यादा इस वक्त अगर आप देखें तो वन साइडेड आपको दिखेगा, कॉल राइटिंग हर लेवल पे आपको दिखाई देगी, जैसा काफ़ी ऑप्शन चेन डेटा में हमें हमने देखा है। तो उस पर डिस्कस ना करते हुए मेनली आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्राइस एक्शन पे। और प्राइस ने क्या बताया है, मार्केट में जो सेकंड हाफ में सेलिंग आई है वो वॉल्यूम्स के साथ सेलिंग आई है, ठीक है, पहली चीज़। तो एफ आईज लगातार दबा के बेच रहे हैं, बट मार्केट ने इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को एटलीस्ट कल के दिन होल्ड किया है, आज के दिन माफ़ कीजिएगा, जो कि एक इंपॉर्टेंट अच्छी चीज़ है। तो ऑन the down side में निफ्टी के लिए अगर हम बोलें, ऑन the down side अगर सत्रह हज़ार पच्चीस, सत्रह हज़ार छब्बीस का लेवल जो है वो लेवल अगर टूटता है तो हम लोगों को ऑन the down side एक बार के लिए 16,980 तक के लेवल्स जो हैं वो टेस्ट होते हुए दिखाई दे सकते हैं। 16,980 का लेवल अगर कल के दिन ब्रेक डाउन होता है तो I would not be surprise Nifty एक बार के लिए 16,890 से लेकर 16,850 की रेंज को टेस्ट करते हुए हमें दोबारा से दिख सकता है, जो कि एक मैसिव मैसिव सपोर्ट है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है ऑन द निफ्टी फ्रंट. ऊपर की साइड अगर निफ्टी 17,070 को ब्रेकआउट देता है, मतलब 17,070 के ऊपर या फिर 17,100 और 120 के ऊपर सस्टेन करता है, देन ओनली हम बाय की बात करेंगे। और टारगेट अपना क्या होगा, मार्केट की ये रेंज का अपर एंड जो कि होगा 17,200 से 225, क्योंकि ट्रेंड लाइन भी अभी जो काउंटर ट्रेंड लाइन आ रही है ये भी इस एरिया के आसपास हमें आती हुई दिखाई दे रही है। तो ये चीज़ हमें फोकस के अंदर रखनी है ऑन द निफ्टी फ्रंट, ठीक है। तो अगर ये 17,120 और 17,025 के बीच में रहता है, रेंज बाउंड हो जाएगा। आप इस 17,070 के लेवल को एक बार के लिए थोड़ा इग्नोर कीजिएगा। अपसाइड तभी आएगी जब 17,120 के ऊपर सस्टेन करता है, तो हम एक बार के लिए एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं 17,200 और 225 की रेंज को। On the bank Nifty front, bank Nifty का अगर आप डेटा देखें ऑप्शन चेन का, तो उसमें भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो मैंने नोटिस करी है कि ऊपरी स्तरों पे अच्छी खासी कॉल राइटिंग हो रखी है, ठीक है, और पुट राइटिंग विजिबल नहीं है फ्रॉम 37,500 से लेकर हमें जो है पुट राइटिंग नहीं विजिबल है, मतलब 37,000 के आसपास ही हमें स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग विजिबल है, जो कि इसका एक स्ट्रॉन्ग बेस है। तो अगर आप बैंक निफ्टी की यहाँ पे बात करते हैं तो एक चीज़ जो आपको देखनी होगी, ये ट्रेंड लाइन को अगर बैंक निफ्टी कल फ्लैट ओपनिंग के साथ ब्रेकडाउन देता है तो क्या मैं शॉर्ट करूंगा? There is a short trade जो यहाँ पे बनेगा। और इंपॉर्टेंट क्या होगा, 37,300 आप मान के चलिए, 37,300 का लेवल अगर कल बैंक निफ्टी तोड़ता है तो 37,200 आपका फर्स्ट टारगेट बनता है। इसका एक छोटा टारगेट, स्कैल्पिंग टारगेट 37,200। 37,200 के नीचे अगर बैंक निफ्टी जाता है तो आपको क्लीन 200 पॉइंट मिलेंगे और 37,000 का अपना एक टारगेट होगा क्लियर कट इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन का, और मार्केट प्रोबेबली 37,000 के लेवल को टेस्ट करता हुआ दिखाई देगा। अगर बैंक निफ्टी में ज़्यादा वीकनेस आती है और 37,000 का लेवल भी ब्रेकडाउन होता है तो 36,800 would be the most important support zone, जो कि एक इंपॉर्टेंट लेवल भी है टेक्निकली भी, और ये जो पैनिक लो लगा था उस लेवल का लो भी यहाँ पे 36,800 का बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, फोकस में रखनी है on the bank Nifty front. ऊपर की साइड क्या है? ऊपर की साइड मेरे लिए ये एक वाइड रेंज है। Wide range in the sense कि अगर बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर निकलता है, ये कौन सा लेवल है, 37,480, इसके ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलता है तो there is एक स्कैल्प बनेगा सिर्फ कहाँ तक का, 37,600 का। 37,600 के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलता है तो 37,700 का, और 37,700 के ऊपर निकलता है तो 37,800 का। हर 100-100 पॉइंट पे मैं ऊपर की साइड जो है सिर्फ स्कैल्पिंग करना प्रीफर करूंगा, क्योंकि हर लेवल पे मेरे को रेजिस्टेंसेस दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो 37,700 के ऊपर अगर बड़ा ब्रेकआउट कहाँ पे आएगा, जब बैंक निफ्टी 37,800, 37,800 का मैं लेवल आपको बता देता हूँ, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। 37,800 के ऊपर अगर बैंक निफ्टी निकलता है तो आपको ऑन the upside में बड़ा ब्रेकआउट मिल सकता है। पहला टारगेट इसका 38,050 के आसपास अपने को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्त। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।